हेलो एवरीवन, तो आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूँ काफ़ी लोगों को स्कैल्प पे Acne निकलने लग जाती है, जिसके कारण उनको बहुत ज़्यादा दिक्कतें देखने को मिल जाती है। ऐसा जैसे कि आप जाते हो समर्स में काफ़ी ज़्यादा Acne समर्स में निकलने लग जाती है, या जैसे कि प्रेयर वगैरह में खड़े हो तो काफ़ी धूप रहती है तो खुजली भी होने लग जाती है, बहुत गंदे तरीके से भी कुछ लोगों को Acne निकलने लग जाते हैं। तो आज की वीडियो में यही चीज़ मैं आपको क्लियर करने वाला हूँ कि आप अपने Acne को कैसे क्लियर कर सकते हो। आ, मेरे भी निकले थे एक टाइम पर Acne वगैरह, बट अभी बिल्कुल मेरी स्कैल्प क्लियर है, dandruff भी होता था, कंप्लीटली मेरी स्कैल्प क्लियर रहती है अभी। तो ये Acne निकलते क्यों है, इनको सही कैसे किया जा सकता है, एक अच्छा रूटीन रहना चाहिए आपका, वो कंप्लीटली आज की वीडियो में समझाऊंगा। बट उससे पहले प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दो। ओके, तो सबसे पहले स्कैल्प में Acne होने के काफ़ी सारे रीज़न रहते हैं। देखो काफ़ी रीज़न भी बोल सकते हैं या थोड़े बहुत रीज़न ही बोल सकते हैं, ठीक है। सबसे पहला मेन रीज़न तो आया था अगर आपकी स्कैल्प ऑयली है तो, ठीक है। अब ऑयली स्कैल्प वालों को काफ़ी ज़्यादा जैसे कि Acne वगैरह देखने को मिल जाते हैं। सेकंड, आप अपनी स्कैल्प को अच्छे से क्लीन नहीं कर रहे, डस्ट वगैरह भरती जा रही है आपकी स्कैल्प में, आप सोचते हो यार डेली हेयर्स नहीं वॉश करने चाहिए, इस चक्कर में आप दो दो तीन तीन दिन हेयर्स को वॉश नहीं करते या वीकली हेयर को वॉश नहीं करते, तो इसके कारण आपकी स्कैल्प में Acne होने लग सकते हैं। ये हो गया रीज़न, ठीक है। और आप ऑयलिंग करते रहते हो, आपकी स्कैल्प पहले से ही ऑयली है और आप बहुत ज़्यादा ऑयल लगाते रहते हो, ऑयलीनेस के कारण भी आपको Acne देखने को मिल जाते हैं। इसके कारण आपके फोरहेड पे भी काफ़ी लोगों को Acne देखने को मिल जाते हैं। तो इसलिए ये तीन चार रीज़न रहते हैं जिसके कारण आपको Acne देखने को मिल जाते हैं। और बहुत ज़्यादा डेयरी प्रोडक्ट्स हो गया आप यूज़ करते हो या कभी कभी अचार वगैरह खाते हो, ऑयली खाते हो, उसके कारण भी आपको ये दिक्कतें देखने को मिल जाती है। इसके कारण सर में खुजली होना भी देखने को मिल जाती है। फिर आप क्या खुजलाते हो वो Acne फूट जाते हैं, फिर वही पस वगैरह आपके हैंड पे भी लगती है, साथ में आ, साथ में स्कैल्प के फोलिकल्स में लग जाती है, फिर वहाँ पे भी Acne होने लग जाता है। इसके कारण कई बार inflammation भी हो जाती है। अगर वो Acne फूटते जा रहे हैं, आप कोम दबा दबा के कर रहे हो, वो फूटने लग गए, इसके कारण आपकी स्कैल्प में inflammation, रेडनेस वगैरह तक भी फैल सकती है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए आपको। तो ये सिंपल सा फंडा था कि आपको समझ आ गया होगा ऑयलीनेस के कारण ये सब चीज़ें होती है, इसको सही कैसे करें। पहले तो देखो ऑयलीनेस के कारण आपके क्या हुआ, नेचुरली आपकी स्कैल्प ऑयली है और आप ऑयल लगा रहे हो चौबीस चौबीस घंटे के लिए। अब पहले से ऑयली स्कैल्प आप चौबीस चौबीस घंटे के लिए ऑयल वगैरह लगाओगे, इससे आपको Acne देखने को मिल सकते हैं। कंपलसरी नहीं कह रहा, बट काफ़ी लोग ये वीडियो तभी देख रहे होंगे अगर किसी को Acne हो रही है या किसी को नॉलेज चाहिए इस पर, ठीक है। तो आपको बहुत ज़्यादा ऑयलिंग नहीं करनी चौबीस चौबीस घंटे के लिए अगर आपकी स्कैल्प पहले से ऑयली है। विंटर्स में अगर आप कर भी लेते हो कोई दिक्कत नहीं है, बट समर्स में करोगे तो आपको दिक्कत देखने को मिलेगी। एक चीज़ मैंने पर्सनली नोटिस किया, अगर आप ये अपन बोलते हैं ना इसका कोकोनट ऑयल यूज़ करते हैं, ठीक है, कोई भी कोकोनट ऑयल यूज़ करते हैं, वो मुझे लगाने के बाद कभी कभी लगा मुझे उससे Acne देखने को मिल रहे हैं, बट ये हो सकता है वहम होगा मेरा, उसको लगाने के बाद कभी कभी गरम गरम सा लगता है मेरी स्कैल्प में, तो वो चीज़ के साथ भी हो सकता है। अब कुछ लोग गर्म ऑयल यूज़ करते हैं, उसके कारण भी कुछ लोगों को देखने को मिल जाते हैं, बहुत ज़्यादा गर्म कर लेते हैं, वैसे नहीं।
ही मेन तो acne होते हैं। अगर आप ऑयलिंग बहुत ज़्यादा कर रहे हो, स्कैल्प को क्लीन नहीं रख रहे, इसके कारण। देखो आपने ऑयलिंग वगैरह कर ली, इससे क्या होगा, आपके फोलिकल्स, जैसे कि स्कैल्प में जो फोलिकल्स रहते हैं, फोलिकल्स बोल सकते, फोलिकल्स तो क्या होंगे, पोर्स रहते हैं, वो ब्लॉक होने लग जाते हैं, उसके अंदर हेयर भी फंस जाता है, ठीक है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप लोग सोचोगे कि यहाँ के फोलिकल्स भी ब्लॉक होते हैं, हाँ होते हैं, स्किन के ही नहीं होते, यहाँ के हेयर फोलिकल्स जो रहते हैं वो भी ब्लॉक हो जाते हैं, उसके अंदर क्या फिर पस वगैरह जम जाती है, फिर वो ड्राई होगा, फिर जाकर ही वो हटेगा। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है, डर्ट ऑयल इन सबसे बच के रहना है आपको। ऑयलिंग ऐसा नहीं कह रहा कि बंद कर दो, बट अभी आपको बहुत ज़्यादा acne देखने को मिल रहे हैं तो ऑयलिंग एक बार के लिए बंद कर दो, ऑयलिंग बंद कर दो। आपको हेयर्स को रेगुलर क्लीन करना होगा और डर्ट डस्ट से बचा के रखना होगा, ठीक है। डर्ट वगैरह जैसे ऑयल पे बहुत ज़्यादा चिपकती है, आप लगा लगा के तेल बाहर जा रहे हो तो वो चिपकेगी स्कैल्प में, और इसको रेगुलर क्लीन करते रहा करो। अगर आपका रोज़ ट्रैवलिंग का काम है जिसमें आपके हेयर्स खुले रहते हैं और आप बाइक वगैरह पे जा रहे हो और हेयर्स में मिट्टी वगैरह जम जाती है, तो इसलिए आपको इसको रेगुलर क्लीन करना पड़ेगा अपनी स्कैल्प को। अब देखो यहाँ पे कुछ पार्ट्स बन जाते हैं, एक तो रेगुलर जाने वाले बंदे को स्कैल्प को डेली क्लीन करना होगा, ठीक है, और जो मतलब कुछ ही टाइम जैसे कि नहीं निकलता, बहुत कम निकलता है या निकलता भी है, तो वो एक दिन के गैप में भी वॉश कर सकते हैं, ठीक है। एक दिन के गैप में आप कर सकते हो या रेगुलर कर सकते हो, ये दो चीज़ें रहेंगी। मेनली ऑयली स्कैल्प वालों को acne वगैरह देखने को मिलते हैं स्कैल्प में, तो इसलिए मैं ये चीज़ बता रहा हूँ। ड्राई स्कैल्प जिनकी रहती है उनको acne वगैरह देखने को नहीं मिलते, तो वो चाहे दो दिन के गैप में कर लें या एक दिन के गैप में अपने हेयर्स को वॉश कर सकते हैं, उनके लिए शैम्पूज वगैरह अलग रहते हैं। अब यहाँ पर आपको एक शैम्पू चूज़ करना होगा, कोई एंटी dandruff शैम्पू ले सकते हो जो आपकी स्कैल्प के बैक्टीरिया को ख़त्म भी करेगा और acne वगैरह भी धीरे धीरे ड्राई कर देगा, क्योंकि आप शैम्पू वगैरह रेगुलर करोगे इससे क्या ऑयल बिल्कुल जाने लग जाएगा, जिसके कारण क्या वो acne भी धीरे धीरे आपके ड्राई होने लग जाएंगे। अब आपको शैम्पू यूज़ करना है, या तो जिसमें कीटोकोनाजोल रहेगा, साइक्लोपिरोक्स वाला कर सकते हो, कुछ शैम्पूज मैं यहाँ पे सजेस्ट कर रहा हूँ, स्कैल्प प्लस शैम्पू हो गया, एटेक शैम्पू हो गया, कैंडिडॉक्स शैम्पू हो गया, तो इनमें से कोई भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। और बहुत से शैम्पू आते हैं, स्कैल्प का एक और भी आता है, तो इनमें से कोई भी यूज़ कर सकते हो, स्कैल्प प्रो भी आता है, तो इनमें से कोई, सबसे पहले मैं बोलूँगा या तो स्कैल्प प्लस यूज़ कर लेना, फिर या तो एटेक्स यूज़ कर लेना, इनमें से एक शैम्पू यूज़ कर लेना, आपके लिए बेस्ट रहेगा। आपको क्या करना है, इसको अच्छे से स्कैल्प में लगाना है। सबसे पहले एक how to use anti dandruff shampoo, इस पर वीडियो की हुई है। अगर आपकी ऑयली स्कैल्प बहुत ज़्यादा रहती है तो आपको डबल टाइम शैम्पू करना है, नहीं तो वन टाइम भी कर सकते हो। आपको क्या करना है, इस शैम्पू को सबसे पहले अपने हैंड पे लेना है, बालों को गिल्ला कर लिया, हैंड पे लेने के बाद अच्छे से रब किया, हैंड में झाग वगैरह बनी, अच्छे से स्कैल्प में लगाना, ठीक है। रूट्स में लगा के आपने इस वजह से बिल्कुल प्रॉपरली साइडों में इसको छोड़ देना है कुछ सेकंड के लिए या एक मिनट के लिए छोड़ दिया, इतने में आपको पूरी बॉडी पे जो लगाना है लगा सकते हो। देन उसके बाद आपको अपने हेयर्स पे पानी वगैरह डाल देना है। एक चीज़ का ध्यान रखना, गर्म पानी यूज़ नहीं करना, ठंडा पानी यूज़ करना है। ठंडे का मीन्स ये रहता है, अगर आप विंटर्स में यूज़ कर रहे हो तो ठंडा ऐसा होना चाहिए मिक्स होने के बाद वो है ना हल्का ठंडे की तरफ लगे, ना कि गर्म लगे या उबलता पानी डाल रहे हो, इससे acne निकलेंगे अगर आप गर्म पानी अपने सर में डालते हो। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है, एक स्कैल्प को क्लीन रखना है मेनली आपको।
अब इसके बाद भी कुछ लोगों को ज़्यादा acne इन्फेक्शन वगैरह रहता है, उसके लिए कुछ लोशंस वगैरह यूज़ किए जाते हैं। जैसे कि काफ़ी लोगों ने मेरा व्हाट्सएप पे प्लान भी ज्वाइन किया था पर्सनली मैसेज करके, उनके भी यही सेम दिक्कत थी, dandruff हो रहा था, इन्फेक्शन स्कैल्प में हो रहा था, वो सही करवा दिया था। बट अगर आपको सिर्फ ओनली जैसे कि acne वगैरह हो रहे हैं तो नॉर्मल प्रॉपरली वॉश करते रहोगे, अपनी स्कैल्प को क्लियर रखा करोगे डर्ट डस्ट से और ऑयल से, तो आपकी स्कैल्प सही रहेगी। अब जैसे कि जिनको जैसे कि बोलेंगे कि ऑयलिंग करें ही ना फिर हम, तो देखो आपको अभी एक दो महीना या डेढ़ महीने के लिए ऑयलिंग को छोड़ देना है बिल्कुल, देन उसके बाद आप इसको स्टार्ट कर सकते हो। ऑयलिंग सिर्फ नहाने से वन आवर पहले कर सकते हो, वीक में एक या दो बार ऑयलिंग करनी है आपको, ठीक है। कॉज ऑलरेडी आपकी ऑयली स्कैल्प है, अब पहले ऑयलिंग इसलिए बंद करनी है ताकि आपकी स्कैल्प क्लियर हो जाए, क्लीन रहे कुछ टाइम तक, ड्राई रहेगी थोड़े स्कैल्प, तो उसके कारण क्या acne भी ड्राई होने लग जाएंगे और वो चले जाएंगे, इन्फेक्शन वगैरह भी खत्म हो जाएगा। तो इसलिए बोला है एक दो महीने के लिए आप ऑयलिंग मत करना, देन उसके बाद आप ऑयलिंग अगेन से स्टार्ट कर सकते हो, वीकली करना स्टार्ट कर सकते हो। कुछ लोग क्या है हेयर वॉश करने के बाद काफ़ी ऑयल लगा के रहने लग जाते हैं, तो उसके कारण आपको दिक्कत देखने को मिल जाती है, स्कैल्प पे acne होने लग जाते हैं, यहाँ पे फोरहेड पे भी acne होने लग जाते हैं। तो बस आज के वीडियो में इतना ही था, सिंपल सा फंडा था, मैंने आपको कंप्लीटली क्लियर कर दिया। तो आज के वीडियो में इतना ही था, वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। ध्यान रखना फास्ट फूड भी ऑयली ज़्यादा नहीं खाना, जंक फूड नहीं खाना, और क्लीन रखना स्कैल्प को, ऑयल वगैरह ज़्यादा नहीं लगाना और शैम्पू रेगुलर करते रहना। तो बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।